Hey everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए ठंड में बनने वाले बाथू साग की स्पेशल दाल वाली रेसिपी लेकर आई हूँ और इसे मैंने अपने ट्विस्ट एंड ट्रिक्स के साथ बनाया है। एक बार पूरी वीडियो को देखिए और इस सर्दियों के मौसम में इस स्पेशल बाथू साग वाले उड़द दाल की रेसिपी एंजॉय कीजिए। यहाँ पे मैंने बटर के साथ सर्व किया है, तो आप भी इसे बटर के साथ ही सर्व करें। बहुत डिलीशियस रेसिपी है। तो यहाँ पे मैंने बाथू साग ले लिया है और इसे अच्छे से हमने साफ कर लिया है और इसे फिर आप वॉश भी कर लें। उसके साथ ही हमने यहाँ लिया है उड़द दाल, जो मार्केट में ईजिली अवेलेबल होते हैं। आप भी आसानी से किसी मार्केट या सुपर मार्केट से ख़रीद सकते हैं। उसके साथ ही हमने इसे अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है। बस रफली चॉप करना है इसे, क्योंकि हमें तो फाइनली सीटी ही लगानी है। और दाल को हमने वॉश कर इसमें बाथू साग चॉप किया हुआ ऐड कर लिया है और साथ ही इसमें एक कप पानी ऐड कर लें। ज़्यादा पानी यहाँ पे हमें ऐड नहीं करना है, क्योंकि साग से भी बहुत सारे पानी रिलीज होंगे। इसके साथ ही हमने इसमें नमक, हल्दी और एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है और इसे करीब पाँच से सात सीटी आने तक बॉईल कर लें। एक सीटी आप फुल फ्लेम पर लगने दें और पाँच सीटी आप बिल्कुल लो फ्लेम पर लगने दें। और देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी दाल सॉफ्ट होकर तैयार हो गई है। और फिर इसे अब मैं मैसर की हेल्प से और अच्छे से मैश कर लूँगी। दाल और साग की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही एकदम लिक्विड ही होनी चाहिए, जिससे कि दाल और साग अलग ना दिखे। हमें इतनी इसे पकानी है। तो हमने इसे परफेक्टली कुक भी कर लिया है और अब मैसर की हेल्प से इसे अच्छे से मैश भी कर लेना है। और इसे आप, अगर आपके पास मैसर ना हो तो आप किसी ग्लास से भी इसे कर सकते हैं मैश। तो देखिए बिल्कुल ही परफेक्ट मैश हो गई। अब मैं इसे मस्टर्ड ऑयल में इसके तड़का रेडी करूँगी। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, साथ ही जीरा डाला है और यहाँ मैं चॉप किया हुआ लहसुन, अदरक, लाल मिर्च, हींग और अनियन रखी हूँ। ये सारे को हमें अच्छे से पका लेना है। तो ये गया लहसुन, फिर लाल मिर्च। चौक को पहले हमें अच्छे से पकने देना है। जब लहसुन बिल्कुल ही गोल्डन ब्राउन हो जाए, जब मैं इसमें अनियन ऐड करूँगी। तो देखिए लहसुन बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका था, तो इसमें मैंने चॉप किया हुआ अनियन ऐड कर दिया है। और उसके साथ ही मैं अब इसमें ऐड करूँगी हींग और चॉप किया हुआ अदरक। ये देखिए मैंने चॉप किया हुआ अदरक भी ऐड कर दिया है, साथ ही हींग भी ऐड किया है, क्योंकि हमने यहाँ अदरक को ग्रेट कर लिया है तो इसलिए आप अदरक को पहले ऐड नहीं करें, अनियन के बाद ही ऐड करें। और हींग भी बहुत जल्दी जल जाती है तो हींग की खुशबू आपको तभी आएगी जब आप इसे अनियन में ऐड करेंगे, पहले बहुत जल्दी जल जाएगी। तो देखिए यहाँ हमारा प्याज भी बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो चुका था तो हमने यहाँ मैश किया हुआ साग वाले दाल ऐड कर दिया है। बस एक चम्मच डालकर आप इसे अच्छे से मिला लें, फिर सारे साग को डालकर आप अच्छे से मिलाएं। और इसके साथ ही आप इसमें जिस कंसिस्टेंसी की चाहते हैं आप दाल साग वाली, उतनी गर्म पानी ऐड कर लें। तो देखिए यहाँ पे दाल कितनी अच्छे से मैश हुई है ना, बिल्कुल ही परफेक्ट गली है। और हमने मैशर की हेल्प से ही बिल्कुल इसे मैश कर लिया है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और टेस्टी तो इतनी लगती है ना, जब आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो आपकी पूरे फैमिली इस साग वाले दाल के बिल्कुल ही फ़ैन हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने गर्म पानी भी ऐड कर लिया है और अब हमें इसे एक बॉयल आने तक पकाना है। और इसे चाहे तो आप बटर में भी बना सकते हैं या फिर सर्व करने के टाइम आप बटर ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी अपने बाथू साग वाले उड़द दाल की रेसिपी की रखी हूँ। आप अपनी कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रखिए, आप जैसी कंसिस्टेंसी की ये दाल चाहते हैं उतनी गर्म पानी ऐड कीजिए और बस बहुत ही झटपट और आसानी से बनकर तैयार हो गई ना हमारी उड़द दाल वाली बाथू साग की रेसिपी। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और फिर अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी। और देखिए कितनी परफेक्ट हमारी दाल बनकर रेडी हो गई। अगर हमारी यह रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और भी डिलीशियस और healthy recipe के लिए। और इस वीडियो को खूब सारा शेयर करें और लाइक कमेंट तो बिल्कुल भी करना ना भूलें। Thanks for watching.